रेखा के पिता दिल्ली में किसी तरह अपने और अपने परिवार का पेट पाल रहे थे, पर एक दिन।
अरे रमेश, तुम्हारी बेटी के तो समझो भाग्य ही खुल गए। वकील लड़के का रिश्ता आया है।
अरे वाह, कब करना चाहते हैं शादी?
<laughs> वो लोग तो जल्द से जल्द ही करेंगे। बाकी शाम को मैंने रेखा को देखने के लिए बुला लिया है। तेरा घर छोटा है तो तुम लोग मेरे घर ही आ जाना।
राकेश और उसकी बीवी सारी तैयारी के साथ रोहित और रेखा की शादी कर देते हैं, लेकिन अगले ही दिन।
देखो रेखा, शादी भले ही हो गई है, लेकिन तुम ये मत सोचना कि मैं किसी जोरू के गुलाम टाइप रहूँगा।
रेखा को रोहित की बात अजीब लगती है। <laughs> मैं ये तो सोच भी नहीं सकती और ना ही चाहती हूँ, लेकिन शादी के अगले ही दिन इस तरह की बात की उम्मीद भी नहीं थी। रोहित रेखा के मुंह से ये बात सुनकर गुस्सा हो जाता है।
अरे काफी जबान भी चला लेती हो, माँ ने सिखाया नहीं कि पति से कैसे बात करते हैं?
रेखा अब चुप रहने में ही भलाई समझती है।
रेखा, जल्दी से नाश्ता तैयार कर लो, आज पहला दिन है, सारे काम तुम्हें समझा दूंगी। ये नौकरानी है जो तुम्हें बता देगी कि कैसे कैसे क्या करना है, फिर इसकी कल से छुट्टी है।
रेखा भी ससुराल में जी जान लगाकर काम करने लगती है। खाली समय मिलता तो पति के वकालत की किताब उठाकर पढ़ने लगती।
ये क्या, जब देखो तब पढ़ती रहती है। अच्छा सुन, कल पिता के घर से बीस हजार रुपये लेकर आना, मेरे छोटे बेटे की फीस भरनी है।
लेकिन पापा क्यों भरेंगे उसकी फीस?
अरे वाह जी वाह, पापा क्यों भरेंगे? तो ये बता, हम क्यों रखेंगे तुझे यहाँ, क्यों खाना देंगे फ्री में?
अरे क्योंकि मैं बहू हूँ इस घर की। तभी वहां रोहित आ जाता है।
अरे वाह, बड़ी जबान चला रही हो, चुपचाप माँ जो कह रही है वैसा कर, वरना सामान उठा और जा अपनी झोपड़ी में।
बेचारी रेखा क्या करती, पिता के घर जाती है, उनको सारा हाल बताती है। पिता भी जैसे तैसे पैसों का इंतजाम कर बेटी को ससुराल के लिए विदा करते हैं।
देखा, अब कहाँ से आए पैसे? अरे बहुत माल है तुम लोगों के पास, बस सीधी उंगली से निकालते नहीं।
नहीं नहीं माँ, पापा ने अपनी मोटरसाइकिल बेचकर पैसों का इंतजाम किया है, पता नहीं अब वो ऑफिस कैसे जाएंगे।
अरे वाह भाई, ये भी हम सोचे।
खैर, जैसे तैसे दिन बीतते हैं। रेखा जहां एक प्यारे से बेटे की मां बनती है, तो वहीं उसका वकालत की किताब में ज्ञान और गहराता जाता है।
हे भगवान, बुरे फंसे, ये केस तो लगता है कि मैं हार ही जाऊंगा।
देखिए, मैंने आपकी इस केस की फाइल पढ़ी थी। इस केस को जीतना बहुत ही आसान है।
<laughs> वाह भाई वाह, यहाँ वकालत की डिग्री लेकर भी मैं समझ नहीं पा रहा हूँ। और तुमने रोटी बनाते बनाते ही क्या समझ लिया? <laughs> अरे जाओ जाओ, जाकर मुन्ने को संभालो। केस मैं संभालूँगा।
ए लड़की सुन, जाकर अपने बाप के यहाँ से तीन लाख लेकर आ। पूरा घर फिर से बनाना है। छोटे की शादी करूँगी तो छोटी बहू को कहाँ रखूँगी? पूरा घर तो तूने घेर रखा है।
ऐसा मत बोलिए माँ जी, पापा इतना पैसा कहाँ से लाएँगे? अब तो वो रिटायर भी हो गए हैं।
हाँ तभी तो बोल रही हूँ, रिटायरमेंट के पैसे तो मिले होंगे ना।
लेकिन वो अगर आपको दे देंगे तो बुढ़ापा कैसे काटेंगे? रोहित रेखा की बात सुनकर गुस्सा हो जाता है।
ए सुन, चल अपना सामान उठा, अपना बच्चा उठा और निकल यहाँ से।
रेखा के लाख आग्रह के बाद भी रोहित और उसकी सास उसे घर में नहीं रखते। पापा, मैं तलाक चाहती हूँ।
बेटा, मेरे पास वकील के पैसे नहीं है।
पापा, आप मुझे वकालत करवा दीजिए, अपना केस मैं खुद लड़ूँगी। इस बार रेखा के पिता भी उसे ससुराल ना भेजकर रिटायरमेंट के पैसों से वकालत करवाते हैं और फिर एक दिन कोर्ट के बाहर, रोहित, आज तुम अपना ही केस हार गए, वो भी उस लड़की से जिसकी तुमने कभी कदर ही नहीं की।
रेखा, मुझे माफ़ कर दो, मैं इतनी बड़ी अमाउंट कहाँ से लाऊँगा? मैं हर महीने पैसे नहीं दे सकता तुमको।
पैसे वहीं से लाना जहाँ से तुम मेरे पापा को लाने के लिए मजबूर करते थे। एक पिता अपनी बेटी की शादी उसकी खुशहाली के लिए करता है, ना कि सारी ज़िंदगी कर्जदार बनने के लिए।
अरे मेरे ही बेटे की किताब पढ़ पढ़ कर ज्ञान बांट रही हो, वकालत की किताब तो ससुराल में ही पड़ी थी ना।
बिल्कुल, यहाँ मेरी गलती रही। जिस पैसे से मैंने इसकी शादी की थी, मुझे वो पैसे पहले इसकी पढ़ाई में लगाना चाहिए था।
और आज रेखा एक जानी मानी वकील के रूप में काम कर रही है।